Hello Friends, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके चैनल पे मेसी पेपर बाय K.S. तो फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो है मध्यकालीन चित्रकला। तो आज से आप लोगों का फिर से एक नया चैप्टर का शुरुआत हो रहा है। ये फोर्थ चैप्टर है और यहाँ पे मैं बता दूँ कि जिन लोगों को पता नहीं है BFA bachelor in fine art में किस किस चैप्टर से एंट्रेंस के एग्ज़ाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो फ्रेंड्स आप लोग मेरा क्लास वन का जो वीडियो मैंने अपलोड किया है, डायरेक्ट आप थंबनेल पे ही लिख दिख जाएगा आपको, थंबनेल पे ही मेंशन है क्लास वन। तो जो क्लास वन का वीडियोज़ है वो आप देख लीजिएगा, उसमें BFA एग्ज़ाम में, BFA के entrance exam में किस किस चैप्टर से क्वेश्चंस आंसर पूछे जाते हैं उसमें अच्छे से लिखा है, हर चैप्टर का नाम लिखा है, ठीक है। और हर चैप्टर के अंदर क्या क्या टॉपिक आपको पढ़ना है वो भी डिटेलिंग में लिखा है। तो अगर आपको जानना है कि किस किस चैप्टर से क्वेश्चंस आते हैं तो आप वो वीडियोस देख लीजिएगा, आपको आ, आपको दिख जाएगा कि आपको कौन कौन सा चैप्टर कवरअप करना है एंट्रेंस के एग्ज़ाम में। और वही सब सारे चैप्टर्स भी मैं आपको पढ़ा रही हूँ। तो उसी में ये चैप्टर जो है ये फोर्थ चैप्टर है मध्यकालीन चित्रकला। इसके पहले मैं आप लोग के दो चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ, जो पहला था इंडियन आर्ट और दूसरा था आपका सिंधु घाटी की सभ्यता। ये दो चैप्टर जो है आपका कंप्लीट हो चुका है। और ये चौथा चैप्टर है मध्यकालीन चित्रकला। और एक चैप्टर जो प्रागैतिहासिक जो सेकंड चैप्टर है, ये मैं आप लोग को पहले ही बोली थी कि ये मैं आप लोग को अभी बाद में पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो ये आया है आपका पहला चैप्टर मध्यकालीन चित्रकला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि मध्यकाल को दो भागों में विभाजित किया गया है। जो पहला है पूर्व मध्यकाल और जिसका समय काल है, समय काल यानी इंग्लिश में टाइम पीरियड बोलते हैं, 700 ईस्वी से 1000 ईस्वी, ठीक है। और इसका दूसरा जो भाग है वो है उत्तर मध्यकाल, जिसका टाइम पीरियड है 1000 ईस्वी से 1550 ईस्वी। तो इसे दो भागों में विभाजित किया गया। अब आते हैं पहला नंबर पूर्व मध्यकाल। तो पूर्व मध्यकाल के अंतर्गत दो गुफाएं शामिल है। जो पहला गुफा है वो है सितनावासल गुफा और जो दूसरा गुफा है वो है एलोरा गुफा। नेक्स्ट सेकेंड नंबर पे आते हैं उत्तर मध्यकाल। तो उत्तर मध्यकाल के अंतर्गत दो शैलियाँ शामिल है। जो पहला शैल पहला है वो पॉल शैली है और जो जो दूसरा है वो है जैन या अभ्रांत शैली है। मतलब जैन शैली को अभ्रांत शैली के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। या तो जैन शैली बोलिए या तो अभ्रांत शैली बोलिए, लेकिन मोस्टली लोग जैन शैली ही नाम से बोलते हैं। अभ्रांत शैली का यूज़, ये वर्ड यूज़ कम करते हैं, जैन शैली का वर्ड यूज़ ज़्यादा करते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं एक और बात बता दूँ आपको, जो पहला है पूर्व मध्यकाल के अंतर्गत जो दो गुफाएं हैं, सीतनावासल और एलोरा, इस चैप्टर में आपको ये दोनों नहीं पढ़ना है। ये जो गुफाएं हैं ये आपको जब मैं गुफा पढ़ाऊंगी अजंता, एलोरा, एलिफेंटा, तो उसमें आपको ये दोनों गुफाएं पढ़ाऊंगी। इस चैप्टर में आपको ये नहीं पढ़ना है। इस चैप्टर में जो आपको पढ़ना है वो है सेकंड नंबर उत्तर मध्यकाल, जिसके अंतर्गत दो शैली है, पॉल शैली और जैन शैली या ब्राह्मण शैली। तो यही दो आपको पढ़ना है, यही दो कवरअप करना है और यही दो मैं आप लोग को पढ़ाऊंगी। और प्लीज़ रिक्वेस्ट है आपसे कि बहुत मेहनत लगती है फ्रेंड्स बनाने में, कलेक्ट करने में, क्योंकि सिर्फ एक बुक से ये नहीं कलेक्ट किया है मैंने, अलग अलग दो तीन बुक से जो मेरे नोट्स है वो भी सबसे अलग अलग कलेक्ट करके एकदम अच्छे से बनाया है, तो ज़रूर पढ़ें। और साथ में यहाँ पे बत, और यहाँ पे साथ में मैं बोलना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि आपको मेरी वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए फ्रेंड्स फिर आगे बढ़ते हैं। तो आते हैं फ्रेंड्स पॉल शैली। तो पॉल शैली की स्थापना लगभग आठवीं शताब्दी के मध्य में हुई थी, ठीक है, जिसके शासकों में गोपाल पाल, जिसका टाइम है सात सेवन फिफ्टी ईस्वी। नेक्स्ट है धर्मपाल, जिसका टाइम पीरियड है 780 से 818 ईस्वी। और तीसरे जो है देवपाल, जो नौवीं शताब्दी में प्रमुख थे। मतलब पोल शैली के जो शासक थे मेन यही तीन शासक थे जो शासन किए थे पोल शैली में, ठीक है। जिन आगे बढ़ते हैं कि जिनका शासन क्षेत्र पूर्वी में असम और पश्चिम में कन्नौज तक विस्तृत था, मतलब फैला हुआ था। पूर्वी में असम और पश्चिम में कन्नौज तक फैला हुआ था इनका शासनकाल। इस राजवंश की स्थापना से बंगाल के इतिहास में एक नए युग का प्रारंभ हुआ। आ, इस राजवंश की स्थापना मतलब पोल शैली की स्थापना से बंगाल के इतिहास में, ठीक है, एक नए युग का प्रारंभ हुआ, एक नए दौर का मतलब कह सकते हैं प्रारंभ हुआ। धर्मपाल के खलीपुर अभिलेख से यह स्पष्ट होता है कि बंगाल की जनता ने गोपाल पाल को पोल वंश का राजा बनाया। जो पोल वंश का सबसे पहला राजा था, राजा थे वो गोपाल पाल थे, ठीक है। तो सबसे पहले राजा गोपाल पाल थे और गोपाल पाल के बाद इनका पुत्र धर्मपाल राजा बना। और गोपाल पाल के बाद जो राजा बने वो धर्मपाल राजा बने, जिसने पोल शक्ति को शिखर पर पहुंचाया, ठीक है।
बहुत आगे मतलब जो पोल शैली उसको बहुत आगे तक लेके गए धर्मपाल। इसके बाद देवपाल राजा बने। इसके बाद जो तीसरे राजा बने पोल शैली की वो देवपाल थे। तो इस शैली में तीन तीन राजा थे। पहला आपको है कि जो पहला राजा थे वो गोपाल पाल थे। और यूजुअली जो एग्ज़ाम में आता है वो यही आता है कि पोल शैली के पहले जो शासक थे वो कौन थे, तो आपको लिखना होगा गोपाल पाल। हाँ, अगर बोलेगा कि दूसरे शासक कौन थे या तीसरे शासक कौन थे, तब आपको इस तरह से धर्मपाल या फिर देवपाल लिखना होगा। आगे बढ़ते हैं। इस पोल राजाओं, इस पाल राजाओं ने उत्तर पूरब भारत पर अपना समाज स्थापित कर दिया था और साथ ही इसने उत्तर पूरब भारत पे भी आगे आगे जब चल के जब इनका विस्तृत होने लगा तो साथ ही उसने उत्तर पूरब भारत पे भी अपना समाज समाज से स्थापित कर लिया। ठीक है। इन शासक इन शासकों ने बिहार बंगाल में भी अपना शासन स्थापित किया। साथ ही बिहार बंगाल में भी इन्होंने अपना शासन स्थापित कर लिया था, जिसका प्रभाव भारतीय कला और संस्कृति पर पड़ा। ठीक है, इसका प्रभाव भारतीय कला मतलब भारत की जो भी कला है और उसकी जो संस्कृति है उस पर भी पड़ा। पोल वंश के शासकों के शासनकाल में इस शैली का विकास हुआ, जिसके कारण इसे पोल शैली का नाम दिया गया। कला की महान आश्रयदाता के रूप में इन पोल राजाओं के समय बौद्ध धर्मावलंबी होने के कारण बौद्ध कला का अधिक विकास हुआ और बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय से संबंधित अनेक देवी देवताओं की मूर्तियों का निर्माण हुआ। यहाँ पे बता दूं कि पोल शैली में जो है बौद्ध धर्म से बहुत ज़्यादा मूर्तियाँ मिली थी, बहुत ही ज़्यादा मूर्तियाँ देवी देवताओं की, स्पेशली महायान से, एक महायान होता है, एक हीनयान होता है, तो महायान से बहुत सारे देवी देवताओं की मूर्तियाँ मिली थी पोल शैली में। उसके बाद जो मूर्तियाँ मिली थी वो ब्राह्मण धर्म से मिली थी और उसके बाद जो मिली थी वो जैन धर्म से मिली थी। तो मेनली जो मिला था बौद्ध धर्म से बहुत सारी देवी देवताओं की मूर्तियों का निर्माण हुआ था और मिला था। आगे बढ़ते हैं। बौद्ध देवी बौद्ध देवी मूर्तियों की प्रधानता के उपरांत भी बिहार और बंगाल के विभिन्न क्षेत्रों में जैन देवी मूर्तियों और ब्राह्मण मूर्तियों के पर्याप्त उदाहरण मिले। मतलब ये आगे बोल रहा है कि आपका कि ब्राह्मण के भी जो ब्राह्मण की भी मूर्तियों के उदाहरण मिले और जैन के भी मूर्तियों के उदाहरण मिले हैं।
इस शैली की मूर्तियों के निर्माण काली चिकने पत्थर तथा मेलट धातु का प्रयोग हुआ है। जो इस शैली में जो भी आपका मूर्ति मिला था, मूर्ति बना था, वो काले चिकने पत्थर से बना था और मे, मेटल धातु, सॉरी, मेटल धातु से बना था। पोल शैली में बनी मूर्तियाँ बौद्ध धर्म, ब्राह्मण धर्म और जैन धर्म के देवी देवताओं से संबंधित है। तो बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म से संबंधित है, ब्राह्मण धर्म से संबंधित है और जैन धर्म से संबंधित है। ये एकदम याद रखिएगा। एग्जाम में आ, मे भी एक बार पूछा भी गया है कि पोल शैली से कौन कौन धर्म से मूर्तियाँ मिलती है, तो हाँ आपको तीनों धर्म लिखना पड़ेगा, बौद्ध धर्म, ब्राह्मण धर्म और जैन धर्म। और ये पूछेगा कि ज़्यादातर कौन धर्म से मूर्तियाँ मिली है पोल शैली में, तो ज़्यादातर आपको बौद्ध धर्म से बौद्ध धर्म से संबंधित देवी देवताओं की मूर्तियाँ बनी थी और मिली थी। आगे बढ़ते हैं, इस शैली में बनी बौद्ध देवी देवताओं की मूर्तियाँ साधनमाला में दिए गए लक्षण तथा नियमों पर आधारित है। जो साधनमाला ये ग्रंथ है उसी में दिए गए लक्षण और उसमें जो नियम लिखा है उस पर आधारित है देवी देवताओं की मूर्तियाँ। और ब्राह्मण देवी देवताओं की मूर्तियों को पौराणिक और शिल्प शास्त्रीय नियमों पर नियमों के आधार पर बनाई गई है। पौराणिक और शिल्प शास्त्रीय नियमों के आधार पर बनाई गई। ये भी क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कि ब्राह्मण ब्राह्मण में जो देवी देवताओं की मूर्तियां मिली है वो किस आधार पर बनाई गई है, किस पर आधारित है, तो आपको लिखना होगा कि पौराणिक या फिर शिल्प शास्त्रीय नियमों पर आधारित है। बौद्ध और ब्राह्मण धर्म के विस्तार के कारण इन दोनों धर्म से संबंधित मूर्तियां बिहार और बंगाल के अनेक क्षेत्रों में मिली है। तो ये जो दोनों धर्म की मूर्तियां ज़्यादातर बिहार और बंगाल के अलग अलग जो क्षेत्र है, बिहार बंगाल में बहुत सारा अलग अलग क्षेत्र होगा, तो उन सब जगह से मिली है। जैन धर्म, आगे बढ़ते कि जैन धर्म की धातु की मूर्तियां चौसा बिहार से मिली है। ठीक है, तो जैन धर्म की जो धातु की मूर्तियां मिली है वो है चौसा बिहार से मिली है। तो ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में कि जैन धर्म की मूर्तियां कहाँ से मिली है, तो आपको लिखना पड़ेगा चौसा बिहार से मिली है। आठवीं शताब्दी के मध्य से ग्यारहवीं शताब्दी के अंत तक पाल शासक, पाल शासक वही गोपाल पाल, धर्मपाल, देवपाल, तो पाल शासक पूर्वी भारत की प्रमुख राजनीतिक शक्ति थे और इनके काल में प्रचुर संसार में प्रस्तर व धातु मूर्तियों का निर्माण हुआ। इन्हीं के काल में कहा जा रहा है कि धातु मूर्तियों का निर्माण हुआ था। साथ ही पहाड़पुर से राधा कृष्ण, यहाँ पे बता रहा है कि पहाड़पुर जगह का नाम है, वहाँ से राधा कृष्ण, बलराम कृष्ण, राम कथा तथा कृष्ण लीला से संबंधित मृण मूर्तियों के उदाहरण प्राप्त हुए। ये सारी मूर्तियाँ हैं ये जो सारी मूर्तियाँ हैं, राधा कृष्ण, बलराम कृष्ण, राम कथा तथा कृष्ण लीला से संबंधित जो मृण मूर्ति, मृण मूर्ति मतलब पकाई गई ईंटों मिट्टी से बनी हुई, पहले ही बताया था आप लोगों को मृण मूर्ति का मीनिंग, सिंधु घाटी सभ्यता में मैंने मृण मूर्ति का मीनिंग बताया था आपको, तो पकाई गई मिट्टी से बनी होती है। तो ये सारी जो मूर्तियाँ ये पहाड़पुर से मिली है। पोलकालीन वस्तु अवशेषों को मुस्लिम, सॉरी फिर से रिपीट करती हूँ, पोलकालीन वस्तु अवशेषों को मुसलमान आक्रमणकर्ताओं ने बुरी तरह क्षतिग्रस्त कर दिया था। मतलब मुस्लिम मुसलमान ने वहाँ की जो मूर्ति थी उसको पूरी तरह मतलब क्षतिग्रस्त मतलब नष्ट कर दिया था। इसी कारण पोल मूर्तियों के उदाहरण मंदिरों के स्थान पर मुख्यतः स्वतंत्र मूर्तियों के रूप में मिलते हैं। ठीक है, इन स्वतंत्र मूर्तियों के साथ ही नालंदा के बौद्ध स्तूपों एवं राजगिरी के जैन मंदिरों में पोल वंशीय मूर्तियों के उदाहरण देखने को मिलते हैं। मतलब जो ये सब जो मूर्तियां हैं मोस्टली आपको मंदिरों में देखने को मिलते हैं। साथ ही बौद्ध स्तूपों एवं राजगिरी जैन मंदिर ये सब जगह में पोल वंशीय मूर्तियों के उदाहरण देखने को मिलते हैं। जैन मंदिरों में मिलेंगे आपको जो भी मूर्ति है। नालंदा के साथ साथ राजगिरी, ठीक है, नालंदा के साथ साथ जो और कहाँ कहाँ से मूर्तियाँ मिली है वो बता रहा है कि नालंदा के साथ साथ राजगिरी, बोध गया, भागलपुर, चौसा, कुर्कीहार, आलूआरा, वैशाली, दुलभी, बुधपुर, मिदानापुर, दीनाअजपुर, झवरी, शंकरबंद, सुंदरवन, राजशाही तथा अन्य कई स्थानों से पोलकालीन पत्थर व धातु की मूर्तियाँ उदाहरण में मिली। मतलब कई स्थानों से यहाँ से मूर्तियाँ मिली है। ये सब सारे सारे जगह से तो कम है, ये तो बस जो सेलेक्टेड है वो स्थान का नाम है, और भी बहुत सारे जगह है जहाँ से मूर्तियाँ प्राप्त की गई है पॉल शैली में। एंड आगे बढ़ते हैं, पोलकालीन अनेक मूर्तियाँ आज नालंदा एवं पटना संग्रहालय के अतिरिक्त बिहार के बाहर भारतीय संग्रहालय कोलकाता, सारनाथ संग्रहालय जो वाराणसी में है, तो सारनाथ संग्रहालय वाराणसी, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, भारत कला भवन वाराणसी और ब्रिटिश संग्रहालय लंदन की शोभा बढ़ा रहे हैं। तो जो पॉल शैली से जितनी भी मूर्तियाँ मिली थी वो ये सब संग्रहालय में रखी गई है। ठीक है, तो एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं संग्रहालय कौन कौन संग्रहालय में रखी गई है। तो भारतीय संग्रहालय जो कोलकाता में स्थित है वहाँ पे ये मूर्तियाँ रखी गई है। सारनाथ संग्रहालय जो वाराणसी में है वहाँ पे ये मूर्तियाँ रखी गई है। राष्ट्रीय संग्रहालय जो नई नई दिल्ली में है वहाँ पे ये सारी मूर्तियाँ रखी गई है। भारत कला भवन वाराणसी, ये भारत कला भवन BHU के अंदर अन, आ, जब आप BHU के कैंपस के अंदर जाओगे तो BHU कैंपस के अंदर ये भारत कला भवन, तो वहाँ पे ये मूर्तियाँ रखी गई है। और ब्रिटिश संग्रहालय लंदन, लंदन में ये सारी मूर्तियाँ रखी गई है। अगर आप जाएंगे ये सब जगह घूमेंगे तो आपको पॉल शैली से रिलेटेड मूर्तियाँ वहाँ पे आपको मिलेगी। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही है, ठीक है। और यहाँ पे बता दूँ कि जो कल का वीडियो होगा आपका वो किस पे होगा, तो कल का वीडियो जो आ, जो पॉल शैली में मेन, तो पॉल शैली में आपका ठीक है शासन जो की है वो है, और मूर्तियाँ मेन मिली है तो मूर्तियों से मेन क्वेश्चंस आते हैं। तो कल मैं बात करूँगी ऐसे फेमस मूर्ति की जो जिससे एग्ज़ाम में क्वेश्चंस पूछे भी जाते हैं और उसके बारे में डिटेलिंग में बताऊंगी। बहुत सारा मूर्ति है, जैसे बौद्ध धर्म से कुछ मूर्तियाँ मिली है, ब्राह्मण धर्म से मिली है, जैन धर्म से मिली है। तो ये तीनों धर्म के अलग अलग कुछ कुछ स्पेशल मतलब बहुत इंपॉर्टेंट मूर्ति है जिससे एग्ज़ाम में पूछा जाता है। तो वो सारी मूर्तियों कल कल का जो वीडियो रहेगा वही मूर्तियों पे ही स्पेशली रहेगा, तो उसी के बारे में मैं बताऊंगी। और जो फिर आगे का जो वीडियो रहेगा फिर वन वर्ड क्वेश्चन आंसर, फिर टेस्ट जैसा चलता है फिर वैसे ही चलेगा। तो I hope friends आपको वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज़ पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, बताइएगा कैसा लगा कमेंट में, आपको समझ आया कि नहीं आया, ये जैसा मैं पढ़ाई आज तो आपको कैसा लगा। और कहीं भी कुछ समझ में ना आ रहा हो, कहीं कुछ प्रॉब्लम हो रहा हो तो आप बेझिझक मुझसे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं, मैं आंसर ज़रूर करूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स एक बार फिर से बोल दूँ, प्लीज़ चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन पे क्लिक कर ले आपको, ताकि मेरे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और ये भी ध्यान रखिए कि मैं रोज़ ही आपको थ्योरी पे रोज़ वीडियो आते हैं मेरे आठ से नौ के बीच आ जाते हैं, तो रोज़ मैं वीडियो अपलोड करती हूँ, तो प्लीज़ रोज़ आप भी पढ़ा करें। मैं आप लोग के लिए ही अपलोड कर रही हूँ, तो आप लोग खुद के लिए तो पढ़ ही सकते हैं। अगर एंट्रेंस क्वालिफाई करना है तो प्लीज़ खुद के लिए पढ़िए ताकि आप लोग एंट्रेंस क्वालिफाई कर पाएँ। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मैं आपसे मिलती हूँ कल के वीडियो में। अपना ख्याल रखें, नमस्ते।